नमस्कार, सलाम और जूले, मैं हूँ सुनम वंग्चुक लदाख से, आप में से कुछ लोग हमें जानते होंगे हमारे शिक्षा सुदार के कामों के बारे में, या फिर परियावरन के काम में, आइस तूपा आर्टिफिशल ग्लेशर जैसे कामों के लिए, या फिर आई लिव सिंप्ली जैसे ग्लोबल मूवमेंट्स जो की साधा जीवन अपना कर क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए लोगों को प्रेरित करती हैं, मगर दोस्तों, आज मैं इन चीजों के बारे में नहीं, बलकि आप लोगों को एक बहुत ही जरूरी संदेश देने के लिए आया हू जो की चीन और भारत के बीच अभी जो टक्राव और तनाव की स्तिती बनी है, इसके बारे में आपकी क्या जिम्मेदारी है। जहाज भी वहाँ तैनाद किये गए हैं और एक गंटे पहले भारती अवाई उसना के जहाज भी मेरे उपर मंड़ा रहे थे। सामान निता जब सीमा पर तनाव होता है, तो हम आप जैसे नागरिक ये सोच कर सो जाते हैं रात को कि सैनिक इसका जवाब दे देंगे। मगर मैं आज आप लोगों को ये जरूरी बात बताना चाहता हूँ कि इस बार सिर्फ सैनिक जवाब नहीं, दोतरपा जवाब हो और उसमें नागरिक जवाब भी हो। तो आप जैसे नागरिक दिल्ली, मुंबई और बैंगलोर और अनेक शहरों से क्या कर सकते हैं इसमें ये समझने के लिए पहले हमें समझनी होगी चीन की ये हरकत और वो ऐसा क्यों कर रहा है। आपने देखा होगा कि ये सिर्फ भारत के साथ नहीं हो रहा है, बलकि पिछले कई हफतों से चीन ये दक्षिन चीनी सागर में वियतनाम, ताइवान और अब हॉंग कॉंग के साथ भी छेड़ खानी कर रहा है। और मेरा ये विशलेशन है कि वो ये सब किसी देश के साथ दुश्मनी के वज़े से ज्यादा अपने अंदर की समस्याओं को सुलजाने के लिए कर रहा है। वो नाराज हो जाए तो फिर एक करांती की सी परिस्तिती बन पड़ती है और इस से चीन बहुत डरता है। आज कोरोना के प्रकोप के बाद चीन में फैक्टरियां बंद हैं एक्सपोर्ट्स बंद हैं और बेरोजगारी बीस परिस्तित तक बढ़ चुकी है। लोग बहुत नाराज हैं क्रांती हो सकती है तख्ता पलट हो सकता है। चीन पडोसियों से दुश्मनी करके अपनी जनता को अपने साथ जोडने में लगा हुआ है। और ये पहली बार नहीं कर रहा है। 1962 में जब भारत के साथ जंग की तो वो जंग भी उसने अपने जनता को संभालने के लिए की थी। तब चार साल का आकाल और भुख मरी हुई थी और इससे द्यान हटाने के लिए ये जंग की थी। चीन के लिए अपनी जीडीपी और जो खुशाली है उसे बढ़ाते रहना बहुत ही जरूरी है और जिस दिन जीडीपी गट जाए वहां की जनता क्रांती के लिए तयार है। मैं तो कहता हूँ कि इस बार भारत की बुलिट पावर से भी ज्यादा वॉलिट पावर काम आएगी जो नागरिक पैसा खरचते हैं चीन के सामान को खरीदने में। जरा सोचिए हम आप भारतिय उद्योक को मार कर चीन से मूर्तियों से कपड़ों तक हर साल पांच लाख करोड के सामान खरीदते हैं और फिर ये पैसा आगे जाकर हमारे सीमा पर हत्यार और बंदूप बनकर हमारे सैनकों के मौत का कारण बन सकती हैं। तो इसलिए अगर हमारे देश के 130 करोड लोग और 3 करोड जो भारतिय बाहर के देशों में हैं सब मिलकर भारत में और बलकि दुनिया भर में एक boycott made in China movement या अभियान शुरू करते हैं तो आज दुनिया भर में चीन के परती रोश है। हो सकता है कि सारी दुनिया साथ आए और इतने बड़े स्तर पर चीनी व्यापार का boycott हो कि चीन को जिसका सबसे बड़ा डर था वही हो। यानि कि उसकी आर्थ व्यवस्ता डगमगाए और उसके जनता रोश में आए विरोध और तखता पलट। और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो कितनी बड़नसीबी की बात होगी भारत के लिए जरा सोचिये। एक तरफ हमारे सेना सीमा पर जंग लड़ रही होगी। और दूसरी तरफ हम आप चीनी सामान मोबाइल से लेके कम्प्यूटर्स, कपड़ों से लेके खिलोनों को खरीद कर उनकी सैना को पैसा बेज रहे होंगे। यह तो हुई हार्डवेर की बात। दूसरी तरफ हमारी युवा चीनी सौफ्टवेर, एप्स, गेम्स जैसे टिक टॉक, चैरिट, इन सब में मस्त उन्हें दूसरी तरफ से करोडों करोडों का पैसा बेज रहे होंगे। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हमें एक नागरिक जवाब जरूर दें और इसे एक अभियान बनाएं, ग्लोबल मुव्मेंट की तरह, यह बायकॉट मेड इन चाइना का जो अभियान है, वो बारत के लिए भी एक वरदान साबित होगी, जैसा कि हमारे प्रदान मंत्री न इन सामान का, तो अपने देश के उद्योग का, उत्पाद का हम प्रियोग करेंगे, और उससे मजदूरों को रोजगारी मिलेगी, और सारा देश खुशाल होगा, बजट होगा कि हम और अच्छी तरह से टकर ले सकें, सीमा पर भी, तो इसके लिए मैं आप लोगों से अप in a year, क्योंकि साजो सामान के लिए वक्त लगेगा हमारे अपने देश से और बाहर से विकल्प निकलने तक, तो उसे हम एक साल के अंदर कर सकते हैं, तो ये हम न सिर्फ अपना प्रतिग्या करें, बलकि सो और लोगों को इसके बारे में समझाएं, शेयर करें, सोशल मीडिय पर और हमारी जो मीडिया है, वो जनता तक देश के कोने कोने तक पहुंचाएं, और जैसे ही इसका असर दिखने लगेगा, इंटरनेट से एप्स लाखों में, करोडों में अनिंस्टॉल होंगे, तो चीन को संदेश साफ जाएगा, और यही एक तरीका उसे मेज पर पहुं भी चीनी एपस हैं उन्हें, तो मैं एक हफ़ते में हटा रहा हूँ, बलकि यह फोन जो की चीन में बना है, इसे भी मैं एक हफ़ते में अपने जिन्दगी से अलग कर रहा हूँ, और एक साल के अंदर हर वो चीज जिस पे Made in China लिखा है, उसे जिन्दगी से निकालने जा र करता हूँ कि आप अपने शहर में, अपने महले में ऐसे इवेंट्स करें, जहां लोग पर तिग्याएं करें कि चीनी सामान का बहिशकार करें, जब तक चीन में परिवर्तन ना हो, और मैं सालों से कहता रहा हूँ कि 21 सदी में देश के लिए जान देने की नहीं, बलकि जिन जिन्दगी देने की जरूरत है, लदाक में बढ़ते हुए ये देश के लिए जान देने का कारूबार बहुत देखा, और जहां एक तरफ मैं सलाम करता हूँ उन लोगों को जिनों ने जिए जान दिया, मगर इस 21 सदी में मेरा खयाल है कि देश के लिए जान देने की नहीं जिन्दगी देने की जरूरत है, तो आप भी निबाईएगा अपना रोल जैहिन